मुसलमानों ने खोल दी विपक्षियों की पोल, बोले सत्तर साल से हमें बनाकर रखा मजदूर। ऐसा क्या बोले देश के मुसलमान जो मोदी मुस्कुराने पर और विपक्षी आँसू बहाने पर हो गए मजबूर। UCC के समर्थन में उतरे इमाम, इसके फायदे अब खुद बता रहे हैं मुसलमान। जहाँ विपक्षियों सहित देश का आधा मुसलमान UCC के विरोध में है, तो वहीं मुसलमान खुलेआम मोदी का समर्थन कर रहे हैं। 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले समान नागरिक संहिता को लेकर बहस और तैयारियाँ दोनों ही तेज हो गई हैं। जानकारी के मुताबिक संसद के मानसून सत्र में सरकार इसे लेकर बिल ला सकती है। जाहिर है कि कई विपक्षी पार्टियाँ इसका विरोध कर रही हैं। वहीं इसके अलावा All India Muslim Personal Law AIMPLB ने भी इसका विरोध कर दिया है, लोगों से आह्वान किया है। जबकि इसी बीच मोदी सरकार के लिए एक खुशखबरी है। पसमांदा समाज के मुस्लिमों ने इसे मोदी सरकार के लिए मील का पत्थर साबित होने वाला कदम बताया है। पसमांदा मुस्लिमों ने सपा, बसपा और कांग्रेस को टारगेट करते हुए कहा कि इन पार्टियों ने हमेशा हमें दरी बिछाने तक ही सीमित रखा, जबकि मोदी सरकार ने हमेशा पसमांदा मुसलमानों के जीवन स्तर को उठाने का काम किया। यहाँ तक कि वहां के मुसलमानों ने ये तक कह दिया कि 2024 में मोदी से अच्छा देश में दूसरा कोई विकल्प ही नहीं है। uniform civil code को लेकर बहस जारी है। कई मुस्लिम संगठन लगातार इसके विरोध में भी हैं, जबकि बाराबंकी में ऑल इंडिया पसमांदा मुस्लिम समाज ने uniform civil code का समर्थन किए जाने के लिए मुसलमानों से अपील की है। एआईपीएमएम के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष वसीम राइस ने भी uniform civil code यानी कि UCC का खुले दिल से स्वागत किया है। उनका कहना है कि UCC पीएम नरेंद्र मोदी की देश के लिए एक अच्छी पहल है। अब देश में सभी धर्मों के लिए एक ही कानून की जरूरत भी है। समान नागरिक संहिता से पसमांदा समाज के मुस्लिमों का भी भविष्य सुधार कर सूचक भी बनाया है। वसीम राइस ने विपक्षी पार्टियों की निंदा करते हुए कहा कि बीजेपी को छोड़कर अभी तक सभी राजनीतिक दलों ने पसमांदा मुस्लिमों को दरी बिछाने तक ही सीमित रखा, लेकिन अब पसमांदा मुसलमानों के जीवन स्तर को उठाने का काम पीएम नरेंद्र मोदी के नेतृत्व की अगुवाई वाली केंद्र सरकार ने अपनी तमाम कल्याणकारी योजनाओं के जरिए किया है। इसी तरह से राष्ट्रवादी मुस्लिम पसमांदा महाज के जिलाध्यक्ष शमीम राई ने कहा कि अब UCC के जरिए हम पसमांदा मुसलमानों को समाज में बराबरी का दर्जा मिल सकेगा। अब तो मुसलमान भी यही बोल रहा है कि बीजेपी से बेहतर कोई विकल्प नहीं है। शमीम राइस ने कहा कि 2024 के लोकसभा चुनाव में पसमांदा मुसलमानों के सामने बीजेपी से अच्छा कोई विकल्प नहीं है। पसमांदा समाज के खुर्शीद आलम का कहना है कि UCC का ऐसे लोग विरोध कर रहे हैं जो तमाम सरकारी योजनाओं का लाभ ले रहे हैं। हम इसका विरोध क्यों करें, जबकि हमें तो इस कानून से समाज में समानता का दर्जा मिल रहा है। UCC पर इमाम उमेर अहमद इलियासी ने मोदी का समर्थन करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री ने बिल्कुल सही कहा है, आज खुलकर सबको बताने की जरूरत है। मुसलमानों के साथ राजनीति होती आई है, सत्तर सालों से यही होता आया है। मुझे लगता है कि मुसलमान पढ़ लिख चुका है और वक्त आ गया है कि मुसलमान अपने हित को पहचाने और जाने कि कौन सी पार्टियां हमारे हक में हैं, किन दलों ने हमें पिछड़ा बनाया है। अब वक्त आ गया है कि हम सब मिलकर सही और गलत को पहचानें। अगर हम मिलकर चलेंगे तो आने वाले वक्त में हमारा देश जरूर विश्व गुरु बनेगा। Bureau report.